EVC Class 12 के curriculum, Class 12 के computer science के curriculum में second topic आपका functions का है ।!」 और functions की functions पे आज हम लोग उसको discussion करने वारे हैं, functions क्या होगे हैं, why functions are used in the programming, और कैसे functions एक create किया जाता है, कैसे उसका use किया जाता है, और existing या कितने तरह के कितने टाइप के functions आपके Python programming में होते हैं तो इसके बारे में हम लोग discussion करने होते हैं सबसे पहली चीछ जो हम लोग बात करेंगे कि functions को क्यों use किया जाता है functions की जरूवत क्या पड़िए functions को use करने के लिए functions का जरूवत है आपको 30-40 lines के प्रोगाम को बोटू करने हैं और उसका फैक्टोरियल में निकालना है और वह यह भी चेक करना है कि वह प्राइम नंबर है यह भी चेक करना है वह इवें नंबर है तो अगर एक प्रोग्याम में हम यह तीनों फीचर डावते हैं तो number of lines आपको क्या करने आपको 30-40 lines के प्रोग्याम को बोटू करना पड़ेगा one by one आपको देखना पड़ेगा कहां पर error आएगी और जो है और हो सकता है कि आप अगर एक पार्ट को सही करें तो दूसरे पार्ट में आपने तो यह जो यह एक अगर अगर एक बड़ा प्रोग्याम ऐसे लिखा गय है तो यह काफी inconvenient है और इसमें कहते हैं इसमें जो है यह error prone भी होगा और easily इसको maintain नहीं किया जा सकता easily इसको error free नहीं बनाया जा सकता इनके सगर error आप ठीक है इसमें हम एक बड़े प्रोग्याम को छोटे-चोटे प्रोग्याम में चोटे-चोटे हिस्सों में डिवाइड करते हैं और हर हिस्से से बिली करने के लिए फंक्शन आप आपने जैसे for example अगर आपने क्यारे कि आपका इसी प्रोग्याम के अगर हम बात करें कि मालु कि वह निकाल ला है और प्राइं करना है और आपका फिल और प्रोग्याम यह लिए को अरो भीस का पांपे उसंसे फादा हियरा कि आप उस नंबर प्रोग्यान है पास करके आपक्टोरियल ओ निकाल सकते हूं last ruling Outdoor को इसे फाय् CobilOW मिन अट बाउन प्रोग्या कि रह सकते हूं निकाल सकते हैं एंड उसी नंबर को प्राइम नंबर वाले function में पास कोके प्राइम पड़े से इनकेस अगर किसी एक सरीमान ये प्राइम नंबर की checking में गवरी गाँ तो इसका मतलब कि आपको आपको जानते हो याको किस पॉर्टिक्टलर function में आपको क्या करना पर अब पू Maintainability का benefit है, आप easily किसी चीज को सहीermिया में, किसी error को सहीermिया में सर्च करके, इसको identify करके, उसको troubleshoot कराने में जो convenience है, जो deal करने में पुग्यान से deal करने में जो convenience है, वो आपका functions के तो ही provide होता है, तो कैसे function बनता है कैसे हम उसे जो है अप्रे तुन्यानी बेनिफिट उठाते है उसकी हम भाटार करते है तो सबसे पहली चीज़ तो यह है कि अगर आप कुछ basic जीने जो है वह आप करें इक function में क्या है इक function एक ऐसा component है जिसमें set of group of lines लिखी होती है of lines और यह line इसले लेखी जाती है यह programmatic lines इसले लेखी जाती है जिससे आपको आपी problem को जो problem है यह question है उसको up solve और और इसमें क्या है function कुछ input भी ले सकता है as an argument ठीक है और function कुछ work perform करें रिटन्स वाल्य मैंस को यह कुछ value भी बाता है तो यह functions के अंदर group of lines लिखी जाती है मतलब more than one line इसमें लिखी जाती है और इसको इसमें कोई value पास की जाती है तो उस value पे कोई operation होता है और वह operation को the result आता है वह output के पौर में आपको return किया जाता है तो यह तीन जी हैं हम लोग function के बारे में हम लोग को देखने को बिलेगी तो अब हम लोग स्क्रिप्ट करेंगी और idl को ओपन करते हैं तो यहां पर एक स्क्रिप्ट ओपन करते हैं यूपाइब और अब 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 function की making में दो जी हो पर यहां रहते हैं अब सबसे पहला का हूं declare and define the function declare and define कि आप क्या है कि इसी फॉंक्षन को आप क्या करो declare करो और define और और फिर गूसरा काम क्या है आप डिक्ले और define करने से यह आपका function working नहीं हो जाता जब तक आप क्या करोगे function को call call ता ठीक है तो आप जिस तक call नहीं करोगे तक आपका function जो है working में नहीं है तो आपको क्या करना है अपने function को declare करना है और define करना है और फिर call किर हम दिखाते हैं कैसे declare क्यार और define करोगे तो declare किसी भी function के को declare करना है तक मतलब है तक मतलब है और यह और यह फॉक्शन का नाम यह नाम यह लेम आप कुछ भी दे सकते हो यो भी आपके अपने चाहओ यह नहीं है नहीं है is अब इस function में से यह on तो यहां पर आप देखो यह declaration लाइब भी ठीक है आप definition lines में कुछ है और भी लिख सकते हैं तो यह function के यह अंगर माली जाए कि तो यह function बनाया है और इस function को हमने save किया desktop में अभी आपने में करके folder बनाया है तो आपने cross activity सिर्क function बनाने से ही आपका किसमे problem solve नहीं हो जाएगी function आपने बना दिया तो यह working नहीं हो गया तो आप अब इसको run करा रहे हो तो कोई अब इसको run करा रहे हैं तो यहां पर किसी तरह का कोई output नहीं हो तो कि आपने declare and define तो किया है जब आप call करते हो जब कि अगर आपको function से output चाहिए और function वर्किंग आपने काना चाहते हो तो आपको क्या करना पड़ेगा तो आपको ठेन अपर आपने आपके से अपर आपके यह विक्त एख लिए जो चीज है इंगे बच फंक्षन को पहले आपको और थीक्राइन करणा चाहिक हम पना पड़ेगा और फिर उसको को आप इत्री बार आख करोगेगे सही क्याति आप इसको पॉल किम जा जा जाते हैं है देखिये के हutable न utilizzERE हलो है 4 बार देखिए को फिर में रहुदें इलोगे है तर किके पर अगर एक कि बार और करोंगे तो उतना वह और फोट फेक्ट of lines पिराज़ेगी अब ठीच यह आपकी यह हमने एक फॉस्ट सीन यह आते हो कि आपने एक function declare किया अब आते हैं parameter passing की बार कैसे मैंने कहा है कि मैंने अभी definition में लिखा है group of lines हो सकती है ठीक है यह आपने लेकिन यह कुछ input लेता है और कुछ output लेता है ठीक है ठीक है ठीक है तो अब input कैसे लेता है ठीक है तो उसको हम रहे देखेंगे दूसरे पर आपने जैसे for example अब लोग क्या अनलाइज करने वाले हैं function takes a तो इस बात को हमें की proofing करने वाले हैं इस बात को देखने वाले हैं तो function output लेता है कैसे लेता है यहां प्रामेटर की तरह से इंपूटे लेता है कैसे प्रामेटर क्या होता आपने जैसे आपने देख करके ऐसे मारें अब तरह से एक function दिया जो को चेंग अरो बें यको अरुसका डबल करें इक यह जोगी फूटा सा मना अके रिखाता हूँ जैसे कोई नंबर तू अगर ले रहा है तो फिर उसका तू तू बिदू करके फोर करके इन और रहा है यहां पर आपधे को आप्धूट है इनी दो लेकेट प्रवाइट के पिछ पर प्रवाइट के दिए जहा है तो इसको क्या है कि जैसे आप एक तर्किल का सर्कम्फरंस निकाल दे तो तुपाई आट कर्किल का तो र इस जिनल तो अ र को आप अरक डिए पार्मुले में देखा जा जाता है सावगी है तो अत्रु सिर्टिम्ट का नाम राद है तो इसमें एक वैलग करके इक इस समय जो खेंक इन्हाराइब यहाँ पर एक value सिकाव दफान रखेगा वाल नाम का value लगेगा वाल नाम का value लगेगा यह आपने पॉन्चे यह पॉन्चे तम वर्ट करेंगा जब वैल में कोई बैद गार तो इसको एक पॉन्मल पारेक्ट है आपने कहां तक यह पॉन्चे हम बना रहे हैं जो जिसमें हम डालू देनी है और बोसका डबल दाए तो डबल करने के लिए करने के अच्छाए मैंने क्या रहें दो डबल ओ दो दो डबल दो इस अपने यहां पर 2 इंटू वैल करी वैल की यह से पुली का है यह वैं को पुछ ऐसा ही कर थे कि यहां पर अगर आप एक्श्यान नहीं नहीं तका चाहते हैं तो यह दिए निदेट वैल करूज। इसे रिजर्ट दिया और फो इंटू वाल ऐसे एक है तो यह पहुंक्शन यह वालो का डबल हो गया तो इसे डबल करते हैं यह आपने यह जो है इस तो इस पॉर्टिकलर एक्टिविटी को हमने स्केंड एक्टिविटी के ला हुआ हुआ है और इसको डेस्टॉप में मेर इं स्टीट करके इस गसी पॉर्टिकलर. यह जो है एक फॉर्टिकलर यह में और इनफूर्ट में कहां इस वाल। ==== आपने आमने क्या है कि वज्टिविटी पॉर्टिकलर आंज को अंदा यह एक डिए क्टिविटा है इस पॉर्टिकलर यह क्टिविंगन को पॉस एक我们 अब दीगा यह पर्फॉवर आप यह लेकिन इतने से ही आपको फॉश्ण कहां करेगा नहीं आपने कराया और फॉश्ण ने कोई और पॉश्ण ने लिया मतलब आपको कॉल करना कोई अब क्या है आप जाना है कि आपको का नाम है प्रिए डबल और वह एक वैली की दिमार्ड करें अब पहले आपने क्रिए डबल देगे अब माल लीजे अगर आप इसमें पारमेटर नहीं पास कर रहे हैं तो यह क्या देखा है यह आपका error नहीं पास करना है तो आपको क्या करना है यहाँ पर कोई value देने करें यह आपने 10 दे लिया तो यहाँ पर आपने है यह अब आपको आपके तो यह पॉडेघं अब यह फंक्शन जो है जो है जो है डेक्लेरेशन टाइम में जो पैरामेटर आप अर देखिए अपके अपने अग्लग करने नहीं पास करते हैं इसको क्या वह उता है आपके फॉर्मय पारम्टर गिए तो यहाँ पर आपको तो यह जो चीज है आपको क्लिए डबल करके आपके इस तो यह आपका क्या है कि यह आपका function आपके कैसे इस जाए जहां में मैंने बताया यह function से कैसे count करके आपके डबल किया और यह parameter है यह इसको formal parameter करते है इस parameter पर ही function करता है और result calculate करके आपके फोल देते हैं और जब आपके call किया है तो आपके follow parameter आपके देना पर है तो अगर आपको problem solve करने है तो आपके value है नहीं पड़े है तो इदर क्या है यह आपको एक value एक parameter यह आपके दिया है यह parameter आपके तो यह चीज़ यहाँ पर आपको आपको आपके अब यहाँ पर एक provision और जिसको फोरा सा आपको ध्याश्य देता है ठीक है सबसे पहने चीज अब हम बात करते हैं हमने अभी अभी बात की है कुछ वरूंस है functions के जो आपको थोड़ा वो सीखने कोई तो कि इनके बिना काम नहीं चाहिए सबसे पहले चीज़ तो यह है कि आपने कहा एक function यह यहां पर आपने एक variable दिया अधा ओर यहां मुद्न और यहां मुद्रेस अब आपने obviously बाद मैंने काट अब आपने वाल करना है तो आपने ही में आपने अब तो पाई गया और आप ने यहां पर पारामेटर लिया और जबना में करा रहां और मा दीजे मैंने अच्छुल पारामेटर नहीं लिया यह पार्ट नहीं लिया तो कहना रहा है तो आप यहां पर आपके कुआ है अब अब बता रहा है आप error को भी ध्यांसे को टाइब माई function missing one requirement position वैल आपने नहीं दिए तब कैसे आप function को call कर रहे हो और अब इस problem से बचने के लिए आपका पाइपन में default value का कर सकते है default value में क्या है default value में सबसे बड़ी चीज़ है कि default value में अगर आपने वैल को define करते हैं और यहां पर आपने कोई value यहां देगा है तो यह जो एरर आती है बने यह आपने अच्छल पारामिटर नहीं दिया है तब यह आपका इस तरह से बाइल डेरें का तो क्याता है इसको default value नहीं पर देखाने वाल में यह प्रादमेंद्र वैल्या रही और लिए ने अगर और वेद्ध ने इन आप यह वैस्टी कर जाती है यह जाती है आपके पर आपके बचल जाती आपके पर आपके और आपका इस और रिज रहे हैं कि अपने आप के इस तरफ दो आ रहे हैं तो पर रहे हैं जब आप कुछ नहीं दे रहा हैं जैसे वी आपने इस पे इंद रहे हैं तो अगर आप यह ना देना चाहों और कभी अगर आप चाहों कि यह जो आ रही हो ना तो इसके लिए यहां पर आप अगले लेक्शर में बताऊंगा कुछ चीजें कैसे आप वोस्ते हो जैसे मुझे प्षाय मना रहा है कि आप कर देंगा है इसका इस सब प्र इसके मैं का आप करते हों तो यह पार है हम अगले लेक्शर से लिए करेंगे तो इस लिए सब मारन करहें इन चीजिकुलर में स्ब्वार तो चाहिए को बताऊंगे है यह यह पहले ही आपको आण गी तो हम इसको बहुत बेखली एक्स्क्रीन करेंगे कभी भी आपको पूर दिक्कर ना होगी तो वहाँ पर क्या है विद्धिक फॉंक्शन मॉडिल्स के बारे में हम दो डिसक्शन चैपर में करेंगे और यह चीज़े जोते हैं वह अमार्पों दे रहे हैं तो यह आपको ध्यांसे हैं तो नहीं पे वाइटाप करते हैं और अगले लेक्छा में हम दो करते हैं